हलो गईज, वेलकम तो साइन्स वर्क्षॉप, दिस इस कुसुम हेर गईज, वीडियो में हम किंग्डम प्रॉटीस्टा के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है हम फाइफ किंग्डम क्लासिफिकेशन सिस्टम पढ़ रहे थे और उसमें हमने लास्ट वीडियो में किंग्डम मॉनेरा के बारे में पढ़ लिया था और ये फाइफ किंग्डम क्लासिफिकेशन सिस्टम का सेकंड किंग्डम है, किंग्डम प्रॉटीस्टा, ठीक है इसके बारे में डीटेल में देखते हैं अगर आपको इसका PDF चाहिए तो आप मुझे Telegram चैनल पे जॉइन कर सकते हैं Telegram चैनल का जो लिंक है वो आपको description में मिल जाएगा और Telegram चैनल जो है वो आपको Science Workshop के नाम से मिलेगा और अभी आते हैं Kingdom Pratista पे इसमें कौन से Organism आते हैं ऐसे Organism आते हैं जो कि कैसे हो भाई Unicellular हूँ ठीक है Unicellular हूँ और Eukaryotes हूँ Unicellular का मतलब सबको पता है क्या है एक सेल से बने हूँ जो Organism और Eukaryotes मतलब जिनमें Well Developed Nucleus Present हो यानि Membrane Bounded जो है Membrane Bounded Nucleus इसमें पाया जाता है Eukaryotes में यानि हमारा Nucleus है Nucleus में हमारा DNA वगरा Genetic Material होता है वो Membrane से ऐसे Bounded रहता है जबकि Prokaryotes की बात करें तो ये Membrane Bounded नहीं होता Prokaryotes में Nucleus तो Kingdom Protista में ऐसे Organism आते हैं जो की Unicellular हो और Eukaryotes हो लाइक उसमें Membrane Bounded Nucleus इसमें पाया जाता हो इसके लावा ये जो Organism होते हैं इनमें Locomotion जो है Locomotion किसके द्वारा होता है भाई कुछ इनमें Structures पाये जाती है जैसे की Celia हो गया जैसे की Flazella हो गया और इसके लावा Celia की अगर बात करें तो ये किसमें पाया जाएगा Celia Paramecium में प्रेजेंट होता है और Flazella जो है वो Yuglina में होता है और इसके अलावा कुछ और्गनिजम जैसे की Amoeba हो गया उसमें Locomotion के लिए क्या होता है Pseudopodia नाम की Structure पाये जाती है ये किसमें होती है Amoeba में होती है तो Locomotion के लिए इसमें Celia, Flazella, Pseudopodia इस टाइप की Structure प्रेजेंट होती है Okay guys And next point अगर देखी इसमें तो क्या होगा इनमें क्या होता है जो Protist होते हैं वो भाई कुछ तो Cell wall प्रेजेंट होती है कुछ में तो है ना और Cell wall प्रेजेंट है और ये कैसे होते हैं Autodrops होते हैं यानि इनमें Chlorophyll प्रेजेंट होता है क्या होता है Chlorophyll प्रेजेंट होता है अगर Chlorophyll प्रेजेंट है तो क्या है कि वो अपना Food खुद से Synthesize कर सकते हैं इसलिए हम उसको Autodrop बोल देते हैं और इस के अंदर इस category में कौन सी आ जाते हैं Organism Algae आ जाएगी तो Algae को हमने किसमें रखा है Kingdom Pratista में रखा है और इसके लबा कुछ Organism ऐसे भी होते हैं जिनमें Salvol जो है वो एपसेंट होती है Salvol प्रेजेंट नहीं होती उसमें एपसेंट है और वो Animal-like structure होती है और उनको हमने किसमें रखा है उनको हमने Proto-Jowans में रखा है Proto-Jowans में रखा है तो इस तरह से कुछ Animal इस Kingdom के जिसमें Salvol प्रेजेंट होती है और वो Autotrops होते हैं जिनमें Chlorophyll पाया जाता है और ऐसे केटेगरी में Algae को रख दिया Salvol एपसेंट है और जो की हमने Proto-Jowans में रख दिया और ये लोग कैसे होते है Heterotrops होते है यानि अपना फूड की खुद से Synthesize नहीं करते है और अपने फूड के लिए किसी और Organism पे Depend रहते हैं ठीक है एक्जाम्पल की एगर बात करें Kingdom Protista में कौन-कौन से Organisms आ जाते हैं जैसे की Paramecium हो गया ठीक है यूगलीना हो गया अमीबा हो गया और Unicellular algae आ गी ठीक है ये कुछ Man-Man एक्जाम्पल हमने देख लिए Kingdom Protista में कौन-कौन से Organism आते हैं आप यहां देख सकते हैं कि Protista में Protista का मतलब ही क्या है First are Simple Unicellular Eukaryotic Organism यानि ये Unicellular और Eukaryotic Organism जो है Kingdom Protista के अंदर आते हैं इनके अंदर Well-Defined And also Membrane-Bounded Cell Organism Present होते हैं ठीक है इनमें Well-Defined Nucleus पाया जाएगा Membrane-Bounded Nucleus होगा इसके अलबा कुछ और Cell Organism होते हैं जैसे के Mitochondria हो गया Golgi Body हो गया ये भी Membrane-Bounded Cell Organism इसके अंदर पाये जाते हैं Locomotion जो है Occurs with the help of Hair-like Structure जिसको हम Celia बोलते हैं और Celia की द्वारा Locomotion किसमे होता है Paramecium में होता है इसके लाबा Weep-like के Structure होती है जिसको हम Flazella बोलते हैं और Flazella की द्वारा Locomotion यूगली नामे होता है इसके अलाबा Pseudopodia नाम की Structure पाये जाती है इनमें जिसमें Amoeba में ये Pseudopodia नाम की Structure के द्वारा Locomotion होता है कुछ प्रोटिस्ट ऐसे होते है जिनकी Cellul वो Cellulosic होती है और जिनमे Chloroplast present होता है और उसको हम क्या बोलते हैं अल्गी बोलते है और अल्गी क्या है Chloroplast present है तो वो अपना food खुद से synthesize कर सकते है Sunlight की help से और इस वज़े से हम इसको क्या बोलते है Autotrophs बोलते है और इनके अंदर जो है वो contractile vacuels प्रेजन्ट होती है गाइस अल्गी के अंदर ठीक है इसके अलाबा कुछ जो protist है वो animal-like cells भी रखते है यानि कि इन में cell wall absent होती है और chloroplast भी इसमें नहीं पाया जाता ठीक है तो इसको हमने किसमें रखा protojoans में रख दिया जो कि क्या है हिट्रोट्राप्स है या holojoic है हिट्रोट्राप्स मतलब यह अपना food खुद से synthesize नहीं करेंगे food के लिए किसी और organism पे depend रहेंगे एक्जम्पल की बात करें तो इसमें dietems आगे unicellar algae आगी unicellar algae का एक्जम्पल ले तो वो है claimidomonas इसके लाबा dynophlazolates noctiluca gonilax paramecium, amoeba, yuglena यह सारे के सारे एक्जम्पल आगे kingdom protista की यह सारे organism है ठीक है अगर structure देखे yuglena की क्योंकि yuglena क्या है kingdom monera का एक organism है yuglena जो है वो कैसा है unicellar है और eukaryote है ठीक है तो इसमें plasma membrane आप यहाँ देख सकते यह plasma membrane है इसमें cytoplasm प्रेजन्ट है chloroplast भी yuglena में प्रेजन्ट है nucleus जो है वो well defined है और membrane bounded है इसके इलावा जो different different cell organelle है जैसे mitochondria हो गया ribosome हो गया golgi apparatus हो गया यह सारे भी membrane bounded है ठीक है membrane से bounded है smooth endoplasmic reticulum और rough endoplasmic reticulum आपको पताओगा जो endoplasmic reticulum यानि ER जो होता है वो दो टाइप का होता है एक तो हो गया smooth endoplasmic reticulum और दूसरा हो गया rough endoplasmic reticulum और इसके लावा इसमें lysosomes भी पाये जाते हैं तो यह हमने देख ली किसकी yuglena की structure और यह सारी चीजे जो yuglena की structure में हमें देखने को मिलती है जो की एक kingdom protista का organism है इसके लावा कुछ और example की बात करें amoeba हमें कुछ इस तरह का देखता है जो की क्या होता है unicellar होता है और eukaryote होता है yuglena यह रहा जिसकी detail structure अभी हम देख क्या है slim mold हो गया diatum हो गया paramecium dinoflazoate macro macro alga ठीक है तो यह कुछ examples और भी है यह organisms है protista kingdom की ठीक है तो I hope guys सबको समझ में आया होगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो like कर देना share कर देना और subscribe कर देना अगर कोई भी doubt बचता है आपको किसी भी session में किसी भी topic में ठीक है तो आप उस video के मुझे comment box में पूछ सकते हैं और comment box में पूछ लेना उसके बाद में जो भी doubt होगा जो भी आपका question होगा उसके उपर मैं सभी बच्चों के doubt जो है एक अलग से video बना के एक अलग से class लेके उसमें मैं clear कर दूँ आपको सभी टाउट के उसमें solution मिल जाएंगे ठीक है Thanks for watching this video Thank you guys